Hello everyone, welcome to the Ashish MotoHub. आज हम बात करने वाले हैं टाटा हैरियर के बारे में, जो सीधे कॉम्पिटिशन देती है Hyundai Creta, Kia Seltos, Skoda Kushaq जैसी गाड़ियों को। अगर इसके स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो पंद्रह लाख बीस हजार एक्स शोरूम जिसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप जाता है चौबीस लाख सत्ताईस हजार एक्स शोरूम तक। और अभी आप देख रहे हैं इसके second top X Z plus variant को, जहाँ पे आपको काफ़ी भर भर के फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि projector headlamp, panoramic sunroof, दस इंच की आपको डिस्प्ले मिलेगी, मतलब टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। अगर आप टॉप में जाएंगे ना तो वहाँ पे आपको एडास जैसे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं इस टाटा हैरियर के अंदर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले special thanks to S R M Motors Kanpur Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Tata cars, visit this room. अगर कलर ऑप्शन की बात की है तो टाटा हैरियर में आपको grey, white, red, tropical mist, royal blue, Oberon black, बहुत सारे आपको कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। हालांकि इसका फेसलिफ्ट वर्जन आ चुका है, बहुत जल्द आपको शोरूम्स वगैरह में देखने को मिलेगा, उसकी मीडिया ड्राइव वगैरह चल रही है। ट्रांसमिशन की बात की जाए तो आप इसको मैनुअल के अलावा ऑटोमेटिक में भी ले सकते हैं और अभी आपके सामने ऑटोमेटिक वेरिएंट ही खड़ा हुआ है। इंजन की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन देखने को मिलता है, दो लीटर का क्रायोटेक टर्बोचार्ज डीजल इंजन, जिसके अंदर आपको 170 bhp की पावर और 350 एनएम का टॉर्क मिलेगा। माइलेज की बात करें तो 16 से 17 के एमपीएल तक का माइलेज आपको देखने को मिल जाता है टाटा हैरियर में। वारंटी की बात करें तो तीन साल और एक लाख किलोमीटर की आपको वारंटी मिलेगी। आप चाहें तो इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। ये तो होगी पावर फिगर्स की बात। की की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको स्मार्ट की मिलेगी, lock, unlock, follow me, headlamps के बटन, बगल में आपको बूट खोलने का बटन देखने को मिल जाता है। पीछे आपको टाटा की ब्रांडिंग दी गई है, दोनों ही सेम आपको स्मार्ट की ऑफर की जाएंगी। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में और अंदर देखेंगे आपको क्या कुछ मिलता है इस टाटा हैरियर में। तो फ्रंट में आपको टाटा की ब्रांडिंग, टाटा का लोगो देखने को मिलेगा। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में इसकी पूरी ग्रिल है हनीकॉम्ब डिजाइन के साथ में। नीचे आपको 360 डिग्री कैमरा भी मिल जाता है इसके सेकेंड टॉप वेरिएंट के अंदर। और टॉप एंड वेरिएंट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको एडास जैसे सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो ऊपर आपको डुअल फंक्शन डीआरएस मिलेंगे, जो कि टर्न इंडिकेटर का भी काम करते हैं। काफ़ी बड़े साइज में देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। नीचे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं। हाई बीम के लिए आपको हेलोजन बॉल दिए गए, नीचे आपको फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। जब आप सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट फीचर नजर आने वाला है। जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 205 मिलीमीटर का। खराब रास्तों में आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होने वाली है। 17 इंच के व्हील्स हैं। पूरा बोनट देख लीजिए, काफी कट्स एंड क्रीजेस आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको रेन सेंसिंग वाइपर्स मिलते हैं, जो कि बरसात होने पे अपने आप एक्टिव हो जाएंगे। रूफ पे आपको पैनोरामिक सनरूफ, पीछे मिलता है आपको शार्क फिन एंटीना। और इस एक्जेड प्लस वेरिएंट के अलावा सबसे base X E, X M, X M S, X T plus, X Z, X Z plus और एक्स जेड प्लस ऑप्शन, ये बहुत सारे वेरिएंट्स यहाँ पे ऑफर किए गए हैं। साइड से देख लीजिए आपको काफी शानदार से लुक्स मिलने वाले हैं। सत्रह इंच के आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स ऑफर किए जाएंगे। अगर डायमेंशंस की बात की जाए तो पैंतालीस सौ अट्ठानवे एम एम लेंथ है, अठारह सौ चौरानवे एम एम इसकी विड्थ है और सत्रह सौ छह एम एम आपको हाइट मिलेगी। यहाँ पे ऐसे कुछ आपको मिलते हैं डायमंड कट अलॉय व्हील्स। टाटा की ब्रांडिंग यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इतना कुछ सस्पेंशन का ट्रेवल है। यहाँ पे साइड में देखिए आपको अपोलो के टायर्स मिलेंगे। अगर टायर सेक्शन की बात की जाए तो दो सौ पैंतीस, पैंसठ, आठ, सत्रह का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिल जाता है। और व्हील्स के ऊपर आपको काफ़ी पतली सी क्लैडिंग यहाँ पे दी जा रही है। अब बात करते हैं इसके आउटसाइड मिरर्स की, जो आपको मिलते हैं auto foldable glossy black finish में। लॉक अनलॉक करने पे फोल्ड एंड अनफोल्ड भी हो जाते हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट इसी के अंदर आती है। एंड यहाँ पे देखेंगे आपको 360 डिग्री कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी।
एंड इसका ये बी पिलर पूरा ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में। अगर रूफ की बात की जाए तो पैनोरामिक सनरूफ, पीछे आपको दिया गया शार्क फिन एंटीना। गाड़ी का जो व्हील बेस है वो है सत्ताईस सौ इकतालीस एम एम का, स्पेस आपको काफ़ी बढ़िया से मिलता है और चारों पहियों में आपको डिस्क ब्रेक दी गई है टाटा हैरियर के अंदर, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड ये इसके डोर हैंडल्स हैं बॉडी कलर और क्रोम ट्रीटमेंट के साथ में। रिक्वेस्ट सेंसर आपको दोनों साइड देखने को मिल जाएगा। फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए, काफ़ी बढ़िया डुअल टोन कलर में। आप चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ और रियर से दिखाते हैं एक एक चीज़ को। तो रियर से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको मस्कुलर से लुक्स देखने को मिलेंगे। बाकी इसका जो रिवर्स पार्किंग कैमरा वगैरह है उसको पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। अब आपको काफ़ी क्लियर कैमरा मिलता है, पहले लोगों को बहुत दिक्कत रहती थी उससे। एंड यहाँ पे आपको नीचे देखेंगे हैरियर की बैजिंग देखने को मिल जाती है। एंड ऊपर से स्टार्ट करें तो मैं आपको दिखाई चुका हूँ रूफ में, यहाँ पे shark fin antenna, panoramic sunroof, या हैमर शॉप लैम्प, यहाँ पे वॉशर, डिफॉगर, वाइपर सारे फीचर्स मिलेंगे। यहाँ पे टाटा की ब्रांडिंग, उसी के नीचे आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट, हैरियर की बैजिंग है। अब बात की जाए इसके टेल लैम्प्स की, जो आपको एलईडी मिलते हैं, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है। एंड टॉप में आपको रियर फॉग लैम्प्स भी मिलेंगे, नीचे आपको रिफ्लेक्टर्स, यहाँ पे आपको दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। अगर नीचे की बात की जाए तो स्पेयर व्हील आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, पूरा सस्पेंशन सेटअप आप देख सकते हैं। अब चलते हैं राइट साइड की तरफ, तो इधर आपको मिलेगा फ्यूल फिलर कैप, यहाँ से डलवाएंगे आप डीजल। 50 लीटर की कैपेसिटी मिलती है और अनलॉक होने पे गाड़ी ये बाहर से ही ओपन हो जाता है, अंदर से आपको ओपन करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं, तो यहाँ पे मिलेगा मैग्नेटिक बटन। अगर स्पेस की बात की जाए तो टाटा हैरियर में आपको 425 लीटर का बूट स्पेस दिया जा रहा है, मतलब अच्छा खासा स्पेस है, लगेज आराम से आपका यहाँ पे आ जाएगा। ये इसका बूट लाइट, यहाँ पे आपको JBL का सब वूफर भी दिया गया है। एंड अंदर देखेंगे आपको कुछ स्पेस मिलती है और यहाँ पे रखी हुई है सारी टूल किट। 60-40 रेशो में इसकी सीट्स फोल्ड हो जाएंगी एंड ऊपर आपको मिलती है पार्सल ट्रे। आप चलिए बूट को कर देते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो ये इसके डोर हैंडल्स। डोर ट्रिम की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पूरा मिलता है डुअल टोन कलर में। ऊपर आपको डोर ओपनर, पूरे में सॉफ्ट टच फिनिश, पाउंडर के कंट्रोल्स, ये इसका ग्रैब हैंडल, यहाँ पे आपको ट्विटर्स की प्लेसमेंट JBL के हैं, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल होल्डर और यहाँ पे आपको कुछ स्पेस देखने को मिल जाती है। रियर कैबिन की बात करें तो इतना कुछ आपको लेग रूम, हेड रूम दिया जा रहा है। पीछे आपको मिलते हैं दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। लेदर की सीट्स हैं, ऊपर आपको मिलती है पैनोरामिक सनरूफ। आप चलिए अंदर बैठ के देखते हैं। आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है। नी रूम देख लीजिए, इतना कुछ आपको मिलेगा। लेग रूम भी काफ़ी अच्छा सा है और थाई सपोर्ट भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलता है। मतलब इसकी सीट जो है काफ़ी कंफर्टेबल है और इसके एसी के वेंट्स जो है आपको साइड में मिलेंगे पिलर्स में। यहाँ पे आपको मिलेगी कुछ स्पेस, नीचे आपको यूएसबी और टाइप सी का दोनों चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, ऊपर आपको ग्रैब हैंडल जो कि फोल्डेबल है, कोट हुक, यहाँ पे आपको एलईडी लाइट्स मिलती हैं, दो दो हेडरेस्ट।
बीच में आपको आर्मरेस्ट भी मिलेगा जिसके अंदर आपको कप होल्डर्स भी मिलते हैं। पीछे आपको दी गई है पार्सल ट्रे। अब बात करते हैं इसके फ्रंट डैशबोर्ड की, जो आपको डुअल टोन कलर में मिलेगा, वुडन फिनिश दी गई है। सामने आपको 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है। इस टाइम का आपको सारे कंट्रोल्स मिलेंगे। आप चलिए चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे, वहाँ पे बैठ के एक एक चीज़ को कवर करते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलता है रिक्वेस्ट सेंसर, बोथ साइड आपको मिलता है ड्राइवर और को ड्राइवर साइड। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो सेम आपको मिलता है डुअल टोन कलर में, काफ़ी हैवी डोर्स आपको लगेंगे। यहाँ पर door opener, soft touch finish, power के कंट्रोल्स, ये इसका ग्रैब हैंडल, ये इसके ओ आर वी एम के कंट्रोल्स, नीचे स्पीकर की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा सा स्पेस दिया गया है। फ्रंट कैबिन की बात करें तो इतना कुछ आपको मिलता है स्पेस, लेदर की सीट्स, आगे वाले जो दो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट कर पाओगे। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड देख लीजिए, ये रही लेदर की सीट्स एंड ये वेंटिलेटेड है। यहाँ पे आपको बटन मिलेगा और इसमें आपको मेमोरी सीट्स मिल जाती हैं। यहाँ से आप इलेक्ट्रिक वे इसको एडजस्ट कर सकते हैं, रेकलाइन कर सकते हैं, आगे पीछे हाइट वगैरह एडजस्ट कर पाएंगे। नीचे आपको ऑटोमेटिक के पैडल्स, यहाँ से आप अपना बोनट खोल सकते हैं। ऊपर आपको engine start and stop button दिया गया, एसी के वेंट्स, यहाँ पे वुडन फिनिश। आप चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ दिखेगा नज़ारा। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं। तो ऐसे कुछ आपको मिलती है स्मार्ट की, इसको हम रखेंगे साइड में बिकॉज यहाँ पे मिलता है आपको engine start and stop button. जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो आपको मिलता है फुली डिजिटल क्लस्टर, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। लेफ्ट आपको मिलता है आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज, बीच में आपको बड़ी सी डिस्प्ले जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। Odometer, trip A, trip B, इसमें आपको तीन तरह के ट्रेन मोड्स भी मिलते हैं, नॉर्मल, वेट एंड रफ। और एमआईडी का बटन आपको मिलेगा यहाँ पे, यहाँ से आप सारे इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं, G force meter, power and torque, मतलब सारी information, trip A, trip B, mileage, range वगैरह सब कुछ आप यहीं से देख पाओगे। ये तो हो गई क्लस्टर के बाद। अब बात करेंगे हम इसके स्टीयरिंग की, जो आपको मिलता है सर्कुलर फॉर्म में, पूरा लेदर फिनिश के साथ मिलेगा। यहाँ पे टाटा की ब्रांडिंग है, मल्टीमीडिया और कॉल के कंट्रोल साइड में। यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल और एमआईडी के बटन्स, यहाँ पे आपको रेन सेंसिंग वाइपर के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको हेडलैम्प्स के कंट्रोल दिए गए हैं। अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो नीचे आपको मिलता है लीवर, जिसके थ्रू आप अपनी स्टीयरिंग को टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों तरह से एडजस्ट कर पाओगे, आगे पीछे ऊपर नीचे। ये तो हो गई स्टीयरिंग के बाद। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो ये है 10.25 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, पहले से काफ़ी बेहतर हो चुका है, टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको एयर प्यूरीफायर भी मिलता है, Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth सब कुछ मिलेगा। एंड इसके अंदर आता है 360 डिग्री कैमरा, अभी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। तो ऐसा कुछ आपको क्लियर कैमरा यहाँ पे मिलता है और साइड में आपको टू डी, थ्री डी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। इसको आप जिस तरफ, जिस एंगल से देखना चाहें देख सकते हैं। बाकी आगे का व्यू देखना हो दोनों साइड का, पीछे का देखना हो, मतलब डिफरेंट एंगल से आप इसको देख पाएंगे। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ पे आपको बहुत सारी सेटिंग्स, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन दी गई है। क्लाइमेट कंट्रोल को भी आप यहीं से ऑपरेट कर पाओगे।
ये तो गई टच इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात। यहाँ पे एसी के वेंट्स, ये इसका हैजार्ड का स्विच, यहाँ पे आपको ड्राइविंग मोड्स के बटन दिए गए हैं, इको सिटी, बगल में आपको स्पोर्ट्स मोड का बटन मिलता है और साइड में आपको मिलते हैं फॉग लैम्प्स के सारे बटन्स। यहाँ पे आपको इसका ऑटोमेटिक एसी, नीचे देखेंगे तो यूएसबी पोर्ट है, यहाँ पे कुछ स्पेस नीचे। ये इसके terrain modes, normal, wet and rough. बगल में आपको हिल डिस्टेंस कंट्रोल का बटन, यहाँ पे आपको 360 डिग्री कैमरे का भी बटन दिया गया है, जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो पूरा व्यू दिखता है। और ये इसका ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, आप इसको मैनुअल में भी ले सकते हैं। यहाँ पे आपको electronic power brake, auto hold का बटन, ये इसके कप होल्डर्स और ये इसका आर्मरेस्ट। इसके अंदर आपको 12 वोल्ट का charging socket, USB port, type C का चार्जिंग पोर्ट सब कुछ दिया गया है, पूरा लेदर फिनिश के साथ में। अगर ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है। एंड डैशबोर्ड में देखेंगे आपको पूरे में वुडन फिनिश देखने को मिल जाती है। ऊपर आपको ऑटो डिमिंग आईआरवीएम, सनवाइजर में इधर कोई मिरर नहीं मिलेगा। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिरर, कवर, लाइट सब कुछ दिया गया है। अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सनरूफ के बटन्स मिलते हैं। पहले आप इसके ब्लाइंड को ओपन करते हैं और पैनोरामिक सनरूफ है और उसी के बगल में आपको देखेंगे एक दूसरा बटन दिया गया है जिससे कि आप इसके ग्लास पैनल को ओपन कर पाएंगे। अब चलिए इसको क्लोज कर देते हैं। यहाँ पे आपको लाइट के कंट्रोल्स देंगे जो कि एलईडी रहेंगे और इसके अंदर आपको 6 एयरबैग मिलते हैं। विजिबिलिटी देख लीजिए, वो भी आपको काफ़ी बढ़िया सी मिलती है टाटा हैरियर के अंदर। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, central locking, power door locks, child safety locks, anti theft alarm, seat belt warning, traction control, engine immobiliser, crash sensor, electronic stability control, roll over mitigation, parametric alarm, corner stability control, anti theft device, hill assist, hill descent control और यहाँ पे आपको मिलता है 6 एयरबैग। अब बात करते हैं मेन चीज इसकी प्राइसिंग की। तो अभी आप देख रहे हैं सेकंड टॉप XZA plus variant को बाईस लाख बयासी हज़ार एक्स शोरूम और लगभग छब्बीस लाख अड़तालीस हज़ार रुपये की आपको ये ऑन रोड लखनऊ पड़ती है। तो इस प्राइस पर में काफ़ी बढ़िया मस्कुलर सी 6 एयरबैग वाली एसयूवी आपको मिल रही है। तो ये थी टाटा हैरियर, कैसी लेके आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।